Hello everyone, welcome to Khushboo Gupta study YouTube channel. आज हम बात करने वाले हैं एक नई गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड वीडियो के बारे में, जो कि है हमारा भारतीय डाक विभाग की तरफ से जीडीएस यानी कि ग्रामीण डाक सेवा के लिए चालीस हज़ार से भी ज़्यादा पद पे भर्ती आई हुई है। बिना एग्ज़ाम के आपकी ये भर्ती होने वाली है और मेरिट बेस पे आपका सिलेक्शन होगा। बस टेंथ पास आपका मांगा गया है। अगर आप हों तो ज़रूर से अप्लाई करें। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें डेली गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड वीडियोस के लिए और वीकली वैकेंसीज़ के लिए, क्योंकि हफ्ते में एक बार यहाँ पे वैकेंसी के बारे में बताया जाता है और डेली वीडियोस भी मिलती हैं। तो हम आ चुके हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी कि इंडिया पोस्ट ऑफिस की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं, W W dot India post G D S online dot government dot in. इसमें क्या है, चार पोस्ट पे हमारी वैकेंसीज निकली हुई है। पहली हमारी है ग्रामीण डाक सेवक, दूसरा branch post master, assistant branch post master और डाक सेवक। यहाँ पे देख लेते हैं शेड्यूल क्या है कि मतलब कब से आप एप्लीकेशन फॉर्म भर पाएंगे और लास्ट डेट क्या है। तो जो इसकी स्टार्टिंग डेट है रजिस्ट्रेशन करने की आपकी, वो रहेगी आपकी सत्ताईस जनवरी दो हज़ार तेईस और लास्ट डेट जो अप्लाई करने की होगी वो रहेगी आपकी सोलह फरवरी दो हज़ार तेईस तक। अगर आपसे कोई मिस्टेक हो जाती है तो करेक्शन डेट भी रखी गई है। करेक्शन डेट आपकी सत्रह फरवरी से लेकर उन्नीस फरवरी के बीच रहेगी। और बात करें सैलरी की, तो सैलरी के लिए अगर जो बी पी एम के लिए भर रहे हैं यानी कि ब्रांच पोस्ट मास्टर, उनकी जो सैलरी है वो रहेगी बारह हज़ार से लेकर उनतीस हज़ार तीन सौ अस्सी रुपये के बीच में। और अगर आप ए बी पी एम के लिए भर रहे हैं डाक सेवक के लिए, तो उसके लिए जो आपकी सैलरी रहेगी वो रहेगी दस हज़ार से लेकर चौबीस हज़ार चार सौ सत्तर रुपये के बीच में आपकी सैलरी रहेगी। बाकी क्वालिफिकेशन ऑल इंडिया से आप कहीं से भी भरना चाहे भर सकते हैं। ऑल इंडिया लेवल पे जॉब है, यानी कि सेंट्रल लेवल पे इस जॉब को रखा गया, तो आप जहाँ से चाहें वहाँ पे भर सकते हैं। आगे आपको वीडियो में पता लगेगा कि मतलब कि आगे मैं बता दूंगी किस जगह पे कितनी वैकेंसी निकली हुई है और किस कैटेगरी वाले के लिए कितनी वैकेंसी रिजर्व्ड है, वो आपको आगे वीडियो में पता लग जाएगा। तो वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहना। एज लिमिट का देख लेते हैं। सारी पोस्ट के लिए एक ही एज लिमिट रखा गया। मिनिमम एज लिमिट आपकी अठारह साल होनी चाहिए, मैक्सिमम आपकी चालीस साल होनी चाहिए। कैटेगरीज वाइज आपको एज रिलैक्सेशन भी दिया गया है, जैसे कि एससी वालों के लिए पाँच साल का, ओबीसी वालों के लिए तीन साल का, ईडब्ल्यूएस वालों के लिए कोई रिलैक्सेशन नहीं है, और पीडब्ल्यूडी वालों के लिए दस साल का रिलैक्सेशन है। पीडब्ल्यूडी के साथ जो अगर ओबीसी है उसके लिए तेरह साल और पीडब्ल्यूडी के साथ जो एससी एसटी से बिलोंग करते हैं उनके लिए पंद्रह साल। पर आपको अपना सर्टिफिकेट लगाना होगा, यानी कि जो आपका कास्ट सर्टिफिकेट है वो आपको साथ में लगाना होगा। क्वालिफिकेशन देख लेते हैं तो आपका टेंथ मेरिट बेस आपका सिलेक्शन होना है, कोई एग्जाम नहीं होना है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन केवल आपकी टेंथ पास रखी गई है और कुछ साथ में थोड़ी सी नॉलेज रखी गई है, जैसे कि आपको बेसिक नॉलेज, जैसे कि आपको कंप्यूटर की नॉलेज आनी चाहिए, साइकिलिंग आपको आनी चाहिए, एडवोकेट मीन्स ऑफ लाइवलीहुड, बस इतना ही मांगा गया है सिलेक्शन। अगर आप हों तो ज़रूर से एलिजिबल एलिजिबल हों तो ज़रूर से आप इस फॉर्म को फिलअप करना।
और यहाँ पे दिया हुआ सिलेक्शन आप how to apply, तो आप इनके ऑफिशियल वेबसाइट से अप्लाई कर पाएंगे W W dot India post G D S online dot in. आप चाहें तो यहाँ से कॉपी भी कर सकते हैं। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, मैं वहाँ पे पीडीएफ की लिंक को ज़रूर से पिन करूँगी। The applicant will be shortlisted for engagement on the basis of a system generate merit list. Merit list base आपका सिलेक्शन होगा, जैसे कि मैंने आपको शुरू में ही बता दिया था, पर आपने यहाँ देख भी लिया। नेक्स्ट देख लेते हैं कि और क्या क्या यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं। अगर आप चाहें तो उन्हें पढ़ सकते हैं, पर एक बार एप्लीकेशन फॉर्म भरने से पहले आपको पढ़ना ज़रूरी होना चाहिए। और देख लेते हैं एप्लीकेशन फ़ीस क्या रहेगी, किस कैटेगरीज वालों के लिए कितनी एप्लीकेशन फ़ीस है वो भी देख लेते हैं। आगे आपको वीडियो में ये पता लग जाएगा किस कैटेगरी वालों के लिए कितना रिलैक्सेशन रखा गया, तो आप चाहे तो वहाँ से वीडियो में बने रह के देख सकते हैं। हम यहाँ पे देख लेते हैं रजिस्ट्रेशन। रजिस्ट्रेशन जैसे कि आपको मैंने बता दिया, इस पोर्टल पे आप जाएंगे तो वहाँ से आप जाके कर पाएंगे। पेमेंट फ़ीस क्या है, और फीस ऑफ सौ रुपये आपकी फ़ीस लिखनी है, is to be paid by the applicant for all post. आप किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई करें, चाहे ग्रामीण डाक सेवक के लिए, branch post master, assistant branch post master, किसी के लिए भी करें, सौ रुपये ही एप्लीकेशन फ़ीस रखी गई है। जैसे कि यहाँ पे लिखा आ फीस ऑफ आर एस सौ रुपये is to be paid by the applicant for all post notified in choice of division. यहाँ पे रख दिया गया है। Fees once paid will not be refunded. Fees क्या है आपकी, जो आप जो सौ रुपये की फ़ीस करेंगे नॉन रिफंडेबल फ़ीस होगी, इस फीस को आपको वापस नहीं किया जाएगा। Hence candidates is advised to ensure his eligibility for applying to particular division before making the fee payment. यानी कि आप फ़ीस पे, पे करने से पहले एक बार देख लें कि आपके पास आप पूरे मतलब एलिजिबल हैं या नहीं उसको करने के लिए। अगर आपने फ़ी पे एक बार कर दी तो वो आपको वापस नहीं मिलने वाली, नॉन रिफंडेबल फ़ीस है ये। Application who are exempt for payment of fees may apply online directly. आप ऑनलाइन इसमें अप्लाई कर पाएंगे, ऑल ओवर इंडिया से आप कहीं से भी हो तो अप्लाई कर सकते हैं। आपकी जो फ़ोटो है, जैसे कि इन्होंने यहाँ पे दे रखा है नेम ऑफ द डॉक्यूमेंट, आपकी जो फोटोग्राफ है वो J P G J P E G format में ही लगानी है। आपकी जो फोटोग्राफ है वो मैंडेटरी है, साथ के साथ आपकी जो सिग्नेचर है वो भी मैंडेटरी है। यहाँ पे परमिटेड फाइल साइज भी दिया हुआ है, तो आप यहाँ से देखिए। अगर आप खुद से भर रहे हैं तो आपको ये देखने की ज़रूरत नहीं है, तो अगर आप साइबर कैफ़े से भरवाते हैं तो वो तो वहाँ पे खुद ही भर देते हैं, अपलोड कर देते हैं वो लोग। तो बस इतना ही था। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। साथ के साथ अब मैं वीडियो में बताने वाली हूँ सर्कल वाइज, यानी कि किस जगह पे कितनी पोस्ट निकली हुई है, कौन सी लैंग्वेज आपको आनी चाहिए और किस कैटेगरीज वाले के लिए कितनी सीट को रिजर्व रखा गया है। तो चलते हैं उस वाले पेज पे। जब तक के लिए अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। अभी बस स्टार्ट करते हैं। सर्कल वाइज हम एक बार देख लेते हैं, जैसे कि सारे स्टेट के बारे में यहाँ पे दे रखा है, जिसके आंध्र प्रदेश में जो आपकी लैंग्वेज होनी चाहिए वो तेलुगु होनी चाहिए। कैटेगरीज वाइज आपके लिए सीट को रिजर्व रखा गया है, जैसे कि you are categories वालों के लिए ग्यारह सौ इकतीस है, ओबीसी वालों के लिए चार सौ तिरासी और एससी वालों के लिए दो सौ अंठानवे है और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए तीन सौ चालीस, पीडब्ल्यूडीए वालों के लिए नौ, पीडब्ल्यूडी बी वालों के लिए यहाँ पे दे रखा है। जैसे कि असम वाले के लिए असम की लोकल लैंग्वेज, आपको थोड़ा सा ब्लर दिख रहा होगा, वो इसलिए दिख रहा है ना, थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉब्लम चल रहा है बस इस वजह से। असम के लिए आपको बंगाली आनी चाहिए लैंग्वेज आपकी। फिर यहाँ पे दिया हुआ है बिहार के लिए आपकी हिंदी होनी चाहिए, छत्तीसगढ़ के लिए अभी हिंदी है, दिल्ली के वालों के लिए भी हिंदी है, गुजरात वालों के लिए गुजरात आनी चाहिए, हरियाणा वालों के लिए हिंदी आनी चाहिए, हिमाचल प्रदेश से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आपको हिंदी लैंग्वेज आनी चाहिए। और यहाँ पे देख सकते हैं आप टोटल कितनी वैकेंसी, आंध्र प्रदेश के लिए चौ सौ अस्सी वैकेंसी है, असम वालों के लिए तीन सौ पचपन है और असम के लिए छत्तीस और बिहार के लिए आपका है, बिहार के लिए चौदह सौ इकसठ, छत्तीसगढ़ वालों के लिए है पंद्रह सौ तिरानवे और दिल्ली वालों के लिए है छियालीस, गुजरात वालों के लिए है दो हज़ार सत्रह। तो मतलब काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी है हर उसमें, तो आप जिसमें चाहें उसमें अप्लाई कर सकते हैं जिसमें आप एलिजिबल हो। हिमाचल प्रदेश वालों के लिए है छः सौ तीन, जम्मू कश्मीर वालों के लिए है तीन सौ, झारखंड वालों के लिए पंद्रह सौ नब्बे है, कर्नाटका वालों के लिए तीन हज़ार छत्तीस है, केरला वालों के लिए चौबीस सौ बासठ, मध्य प्रदेश वालों के लिए अठारह सौ इकतालीस, महाराष्ट्र वालों के लिए चौरानवे है। और यहाँ पे महाराष्ट्र जिन्हें मराठी आती है उनके लिए चौबीस सौ चौदह वैकेंसी चौदह है टोटल। और नॉर्थन ईस्टर्न वालों के लिए जो कि जिनको बंगाली लैंग्वेज आती है उनके लिए रखा गया है दो सौ एक और जो नॉर्थन ईस्टर्न में ही और जिसको हिंदी और इंग्लिश आती है उनके लिए रखी गई है तीन सौ पंचानवे। और एक और नॉर्थन ईस्टर्न में ही अगर आपको मणिपुरी और इंग्लिश लैंग्वेज आती है तो उनके लिए रखी गई है दो सौ नौ। और नॉर्थन ईस्टर्न में जिसको मिजो लैंग्वेज आती है उसके लिए रखी गई है एक सौ अट्ठारह। उड़ीसा वालों में जिसको उड़िया लैंग्वेज आती है उनके लिए रखी गई है तेरह सौ बयासी। उड़ीसा फिर पंजाब में हिंदी इंग्लिश जो लैंग्वेज बोल पाए उनके लिए छः है, पंजाब में थोड़ा कम है। फिर पंजाब में ही एक ही है जो पंजाबी में जिनको ज़्यादा लैंग्वेज आती है उनके लिए सात सौ साठ है। साथ के साथ राजस्थान, तमिलनाडु, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश वालों के लिए भी है। उत्तर प्रदेश वालों के लिए सबसे ज़्यादा वैकेंसी, तो अगर आप यूपी से हो तो ज़रूर भरना इस वैकेंसी को, क्योंकि मेरिट लिस्ट पे आपका सिलेक्शन होना है, कोई एग्ज़ाम नहीं होना है। सात हज़ार नौ सौ सतासी है, बहुत ज़्यादा वैकेंसी है यूपी वालों के लिए। नेक्स्ट हम बात करें उत्तराखंड वालों के लिए, उत्तराखंड वालों के लिए आठ सौ नब्बे वैकेंसी है। वेस्ट बंगाल वालों के लिए जिसको बंगाली लैंग्वेज है और यूपी में आपको हिंदी ही लैंग्वेज बोलनी है, तो अगर आप एलिजिबल हो तो ज़रूर से भरना, बहुत अच्छी है और सबसे ज़्यादा यूपी वालों के लिए ही रखा गया है। फिर वेस्ट बंगाल वालों को जिसको नेपाली और इंग्लिश आती है उनके लिए चौबीस है। सबसे ज़्यादा कम यहाँ पे पंजाब में रखा गया है, हिंदी इंग्लिश लैंग्वेज वालों को छः के लिए रखा गया है बस। तो आप देख लेना, आप जिस जहाँ से हो और आपको जो लैंग्वेज आती हो अच्छे से उसमें आप फॉर्म को भरे, बस आपका टेंथ कंप्लीट होना चाहिए, मेरिट से बेस पे आपका सिलेक्शन होना है, तो आप एलिजिबल हो तो ज़रूर से भरे, ऐसी जॉब्स कम निकलती हैं।